साथियों, बीजेपी, एनडीए, हमारी सरकार ने पूरे North-East के लिए दिल्ली की पॉलिटिकल सोच को ही बदल दिया है। Congress के समय में North-East को सिर्फ Congress के नेताओं को जेब भरने के लिए हमेशा North-East को ATM ही माना, ATM की तरह यूज किया। आप जानते हैं, जब पैसों की जरूरत ही है लोग ATM से पैसे निकालते हैं। ये दिल्ली में बैठे हुए Congress के नेता North-East के हक का जो पैसा था ना, वो ATM की तरह निकाल करके दिल्ली ले जाते थे। सरकार का पैसा यहां जनता के पास नहीं बल्कि करप्ट पार्टियों की तिजोरी में पहुंचता था। साथियों, आपको याद होगा, Congress के एक पूर्व प्रधानमंत्री कहते थे कि वो दिल्ली से एक रुपया भेजते हैं और जनता तक पंद्रह पैसा ही पहुंचता है, लेकिन North-East तक तो पहले ये पंद्रह पैसा भी नहीं पहुंचता था। दस साल पहले कोई सपने में नहीं सोच सकता था कि North-East में कभी हालात भी बदल सकते हैं, लेकिन बीजेपी ने टेक्नोलॉजी की ताकत से करप्शन पर बड़ा प्रहार किया है। आज दिल्ली से भेजा पूरा रुपया आपके बैंक अकाउंट में पहुंच रहा है। पीएम किसान सम्मान निधि का लगभग चार सौ करोड़ रुपया Nagaland के हजारों किसानों के बैंक अकाउंट में सीधा आया है। बीच में कोई कट नहीं, कमीशन नहीं, बीच में कोई ATM नहीं। कोरोना काल में यहां की हजारों बहनों के बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपए सीधे दिल्ली से यहां आपके खाते में जमा हुए। एक पैसा भी कहीं लीक नहीं हुआ। साथियों, आपको याद होगा, राशन को लेकर पहले कितनी परेशानी होती थी। जिसके पास राशन कार्ड था उसे पैसा देकर भी पूरा राशन नहीं मिल पाता था।
आज केंद्र सरकार Nagaland के हजारों परिवारों को मुफ्त राशन दे रही है, पूरा राशन दे रही है। भाइयों और बहनों, ये इसलिए हो पा रहा है क्योंकि हम Nagaland को, North-East के आठ राज्यों को Congress की तरह ATM नहीं, बल्कि हमारे लिए तो ये अष्टलक्ष्मी है, अष्टलक्ष्मी है। इस अष्टलक्ष्मी को भारत की ताकत मानते हैं। North-East का कल्चर, यहां का यंग टैलेंट और यहां के रिसोर्सेज North-East के ही काम आए, इसके लिए हमने काम शुरू किया है। इसलिए हमारा ये प्रयास है कि दिल की दूरियां भी मिटे और दिल्ली से दूरी भी कम हो। हमने दिल्ली को भी कनेक्ट किया है और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर से गांवों शहरों को भी आपस में कनेक्ट किया है। बीते नौ वर्षों में दर्जनों बार मैं खुद आपके बीच आया हूं। केंद्र सरकार के मंत्री भी यहां बार बार आते हैं। यहां के प्रसिद्ध हॉर्नबिल फेस्टिवल की रौनक मैं कभी नहीं भूल सकता। मुझे इस बात की खुशी है कि दिलों की दूरियां मिटाने में Nagaland बीजेपी की टीम भी बहुत ही अच्छा काम कर रही है। यहां के हमारे बीजेपी प्रेसिडेंट तेमजेन इमना की बातें आज पूरा देश सुनता है, मजा लेता है। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर वे Nagaland और North-East को शानदार तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मैं भी सोशल मीडिया में उनको हमेशा देखने का तो कोशिश करता हूं। आजाद भारत के इतिहास में Nagaland को पहली, पहली राज्यसभा एमपी देने का अवसर भी एनडीए को ही मिला है।
फांगनोन कोयंक जी आज देश की संसद में Nagaland की बहनों बेटियों के टैलेंट और कैपेबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रही है। इसके अलावा ये महिलाओं को सम्मान देने वाले नागा कल्चर का भी सम्मान है। ये रानी गाइडिनलियू के प्रति भी हमारी सच्ची श्रद्धांजलि है।